बहुचर्चित चंडीगढ़ सेक्टर 32 पीजी में लगी आग से तीन लड़कियों की हुई मौत के मामले में आज चंडीगढ़ जिला अदालत में दो गवाहों, पुलिस इंस्पेक्टर और इन्वेस्टिगेटिंग अफसर की गवाहियाँ हुई और अब इस मामले में अगली सुनवाई 2 सितंबर को होगी। ये पूरा मामला क्या है और इस मामले में आज चंडीगढ़ जिला अदालत में कार्रवाई क्या हुई है, इस बारे में खास बातचीत की हमारे संवाददाता अनिल कुमार ने एडवोकेट विशाल गर्ग नरवाना से।
चंडीगढ़ सेक्टर बत्तीस पीजी में लगी आग से हुई तीन लड़कियों की मौत के मामले में आज चंडीगढ़ जिला अदालत में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान क्या कार्रवाई हुई, इस समय मेरे साथ हैं एडवोकेट विशाल गर्ग नरवाना। इनसे जानते हैं कि आज अदालत में क्या कार्रवाई हुई है। जी नरवाना।
आज केस जो था ये प्रोसिक्यूशन एविडेंस के लिए लगा हुआ था और उस दौरान छः गवाहों को सम्मन गए थे और छः में से दो गवाह आए थे आज कोर्ट में और एक का जो एग्जामिनेशन चीफ और क्रॉस एग्जामिनेशन कंप्लीट हो गया है और जो दूसरा गवाह था उसका एग्जामिनेशन चीफ पार्टली रिकॉर्ड हुआ है।
गर्ग साहब, जिनका आज गवाहियाँ हुई हैं वो कौन कौन हैं?
जी, एक तो इंस्पेक्टर लेवल का अधिकारी था जिसने एफ I R lodge की थी और जो दूसरे गवाह थे वो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर थे जिन्होंने मौके पर जाकर वहाँ पे तफ्तीश की थी।
गर्ग साहब, ये पूरा मामला क्या है?
ऐसे जो इसमें एक कोठी है सेक्टर बत्तीस में, जो मालिक है उसने आगे किराए पर किसी को दे दी थी ये कोठी और जिस किराएदार को दी गई थी ये कोठी उसने इस कोठी में पीजी का काम स्टार्ट कर दिया जो कि मकान मालिक की नॉलेज में नहीं था। तो उस दौरान वहाँ पे शॉर्ट सर्किट हुआ किसी वजह से और वहाँ पर आग लग गई थी और वहाँ पर तीन लड़कियों की मौत हो गई थी।
गर्ग साहब, अब इस मामले में अगली सुनवाई कब होगी?
अब जो कोर्ट ने नेक्स्ट सुनवाई प्रोसिक्यूशन एविडेंस के लिए दो सितंबर की रखी है।
ये थे मेरे साथ एडवोकेट विशाल गर्ग नरवाना। इन्होंने बताया कि चंडीगढ़ सेक्टर 32 पीजी में लगी आग से तीन लड़कियों की हुई मौत के मामले में आज चंडीगढ़ जिला अदालत में सुनवाई हुई। आज सुनवाई के दौरान दो गवाहों की गवाही हुई है। इसके साथ साथ इन्होंने ये भी बताया कि अब इस मामले में अगली सुनवाई 2 सितंबर को होगी। अनिल कुमार, टोटल न्यूज, चंडीगढ़।